दोस्तों ये है मेरे पास एक setup box और इस setup box को अगर हमें अपने कंप्यूटर के साथ यानी कि हमारा जो मॉनिटर होता है उसके साथ कनेक्ट करना हो तो उसे कैसे करेंगे, तो उसके लिए क्या सेटअप करना पड़ेगा, कैसे उसके कनेक्शन करने पड़ेंगे, आज इस वीडियो में आपको पूरा प्रॉपर डिटेल के साथ में बताऊंगा और यहां पर चलाकर भी दिखाऊंगा। मेरा नाम है संजू, आप दिख रहे हैं learning baba. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के अपने वीडियो। setup box के साथ कंप्यूटर के मॉनिटर को कनेक्ट करने के लिए हमें यहाँ पर एक कन्वर्टर की जरूरत पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, इस तरह का एक कन्वर्टर होता है जिसे हम A V to H D M I converter बोलते हैं। इसमें AV का इनपुट होता है यानी RCA cable का इनपुट होता है और दूसरा HDMI cable का सॉकेट दिया होता है जिसे हम आउटपुट के रूप में प्रयोग करेंगे। तो इस तरह के कन्वर्टर की हमें यहां पर जरूरत पड़ेगी और हमारा setup box हमारे मॉनिटर के साथ में आसानी से कनेक्ट हो जाएगा। अब कैसे कनेक्ट करना है वो मैं आपको बताता हूं। तो देखिए सबसे पहले हमें सिंपल क्या करना है, यहां पर इस मॉनिटर के बैक पैनल पर आ जाना है और बैक पैनल पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहां पर HDMI सॉकेट यहाँ पर दिया हुआ है। तो इस HDMI socket में हमें ये जो HDMI cable होती है इसका एक सिरा इस तरीके से यहाँ पर कनेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों ये जो HDMI का दूसरा सिरा है इसे हमारा जो ये कन्वर्टर है इसका जो HDMI का आउटपुट दिया हुआ है यहाँ पर इस तरीके से कनेक्ट कर लेना है। तो फिलहाल दोस्तों मैंने इसे यहाँ पर कनेक्ट कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि RCA cable का इनपुट दिया हुआ है। तो हमें सिंपल क्या करना है दोस्तों, इस तरह की RCA cable मार्केट में आपको बहुत आसानी से मिल जाती है और अगर आपके पास नहीं है तो इस कन्वर्टर का और इस RCA cable का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप इसे परचेज कर सकते हैं। अगर आप इंस्टाग्राम पे इस वीडियो को देख रहे हैं तो इनका लिंक मैं बायो में दे दूंगा, वहां से जाके आप इन्हें खरीद सकते हैं। अब दोस्तों आपको सिंपल क्या करना है, ये जो वाइट वाला सिरा है इस पर आपको वाइट पिन को लगाना है, येलो वाले पे येलो पिन लगानी है और रेड वाले पे रेड पिन आपको लगा देनी है। उसके बाद दोस्तों इस RCA cable का जो दूसरा सिरा है इस दूसरे सिरे को आपका setup box है, इस setup box के बैक पैनल पर RCA इनपुट दिया हुआ है। तो यहाँ पर आपको येलो में येलो केबल और वाइट में वाइट पिन और दोस्तों रेड में रेड पिन इस तरीके से यहाँ पर कनेक्ट कर देनी है। अब दोस्तों यहाँ पर जो ये कन्वर्टर है इसको हमें सप्लाई देनी है। तो सप्लाई के लिए दोस्तों इस तरह की पावर केबल आती है, इस कन्वर्टर के साथ में ही इस केबल को यहाँ पर इस तरीके से कनेक्ट कर देना है। और कनेक्ट करने के बाद दोस्तों एक मोबाइल चार्जर का अडेप्टर आपको लेना है, यहाँ पर इस तरीके से उसको कनेक्ट कर लेना है। यहाँ पर देखिए 720 पिक्सल लिखा हुआ है और 1080 पिक्सल यहाँ पर लिखा हुआ है। तो जिस भी मोड पे आपको चलाना है वहाँ पर जाके आपको सिलेक्ट कर लेना। अभी फिलहाल मैं इसे 720 पिक्सल पे चला रहा हूँ तो इसलिए मैंने इसे 720 पिक्सल पे ही इस स्विच को ऑन किया हुआ है। तो अभी हम सिंपल क्या करेंगे दोस्तों, इसको लगाएंगे पावर सप्लाई से। इस setup box को भी हमें पावर सप्लाई देना है, तो पावर सप्लाई के लिए इसके जो अडेप्टर है इस अडेप्टर को भी यहाँ पर हम कनेक्ट कर लेंगे। एंड दोस्तों अब हमारे सारे कनेक्शन हो चुके हैं, अब सबकी सप्लाई दे देते हैं। इसे बोर्ड से हम लगा देते हैं। तो अभी हमने इस कन्वर्टर को बोर्ड से लगा दिया है, अब हम इस setup box को भी बोर्ड से लगा देते हैं। तो ये जो हमारा मॉनिटर है इस मॉनिटर को भी सप्लाई दे देते हैं। तो यहाँ पर हमने सबकी सप्लाई को यहाँ पर ऑन कर दिया है। तो इन सभी की सप्लाई को ऑन करते ही दोस्तों यहाँ पर हमें कुछ पिक्चर नज़र आएगी। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, नो सिग्नल यहाँ पर अभी दिखा रहा है। वो इसलिए लिख कर आ रहा है क्योंकि अभी हमने यहाँ पर डिस एंटीने की केबल यहाँ पर कनेक्ट नहीं की है। जैसे हम सेटअप बॉक्स के साथ में जो कोएक्सियल केबल होती है डिस एंटीने की, उसे कनेक्ट करेंगे तो जितने भी प्रोग्राम्स होंगे वो सारे यहाँ पर आपको दिखाई देने लग जाएंगे। दोस्तों सारे कनेक्शन तो हो गए, बट दोस्तों एक प्रॉब्लम आती है। प्रॉब्लम ये है दोस्तों, हमारा जो मॉनिटर होता है, इस मॉनिटर के अंदर TV की तरह स्पीकर्स नहीं लगे हुए होते हैं। तो जो भी प्रोग्राम दोस्तों हम इसके अंदर देखेंगे तो उसमें वॉइस कैसे सुनेंगे, तो उसके लिए आपको सिंपल सॉल्यूशन बताता हूं। आपको क्या करना है दोस्तों, इस सेटअप बॉक्स को बिल्कुल नहीं छेड़ना है, जैसे कनेक्शन थे बिल्कुल वैसे ही के वैसे ही रखने हैं। ये जो कन्वर्टर है, इस कन्वर्टर में आपको सिंपल क्या करना है दोस्तों, ये जो आपकी रेड लीड है और ये जो वाइट वाली लीड है, तो इन दोनों को आपको यहाँ से इस तरीके से निकाल देना है, क्योंकि ये हमारी ऑडियो की लीड है और ये वाली हमारी वीडियो की लीड है। एक होम थिएटर आपको लेना है और होम थिएटर ले सकते हैं या फिर टॉवर ले सकते हैं या और भी कोई तरह का आपके पास एम्पलीफायर है तो उसको आप ले सकते हैं वॉइस चलाने के लिए। जो कन्वर्टर में से हमने दो पिन्स निकाली थी, इन दोनों पिन्स को, ये जो होम थिएटर है इसके पीछे एक ऑडियो इनपुट दिया होता है RCA केबल का, यहाँ पर बाइट में आपको बाइट लगा देनी है और रेड में आपको रेड लगा देनी है। अब आप अपने होम थिएटर को सप्लाई दीजिए और इस सेटअप बॉक्स के पीछे कोएक्सियल केबल लगाइए और डिस एंटीना से उन्हें कनेक्ट कीजिए। उसके बाद दोस्तों कोई भी प्रोग्राम आप जो भी TV में देखना चाहते हैं उसे आप अपने मॉनिटर पे आसानी से देख पाएंगे और आपका जो मॉनिटर है वो TV बन जाएगा। तो आशा करता हूं दोस्तों ये सारे कनेक्शन आपको समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं उस पर आपको पर्टिकुलर वीडियो बनाकर समझा दूंगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।